अभिवादन स्वीकार कीजिए BRAJESH MISRA का। आप देख रहे हैं THE DEBATE और आज हम बात करेंगे UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले सरकार के चार साल के कार्यकाल पूरा होने पर। 2017 में आज ही के दिन UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत वाली सरकार बनी थी और उनके गठबंधन को 321 सीटें प्राप्त हुई थीं और ये अब तक का रिकॉर्ड जनादेश भारतीय जनता पार्टी को 2017 में मिला था। चार वर्ष बीत चुके हैं और UTTAR PRADESH में चुनाव के लिए अब महज नौ महीने का वक्त बचा हुआ है। सरकार का चार साल का कार्यकाल यह माना जाता है कि उसके कार्य पूर्ण हो चुके होंगे, वायदे पूरे हो चुके होंगे और यह सही वक्त होता है कि जब आप किसी सरकार के कामकाज का बेहतर एनालिसिस कर सकते हैं कि विभिन्न मोर्चों पर लोक कल्याण के जो वायदे किए गए थे 2017 में, क्या वो पूर्ण हुए, इनके बारे में समीक्षा का चार साल से बेहतर वक्त कोई और नहीं हो सकता। चार साल मतलब कि आप अपने कार्यकाल का तकरीबन पचासी फीसदी वक्त निकाल चुके होते हैं। तो ये सही वक्त होता है कि जब आप सरकारों के कामकाज का मूल्यांकन करें, 2017 की स्थिति और 2021 की स्थिति का आकलन करें कि तब UTTAR PRADESH के क्या हालात थे, आज UTTAR PRADESH के क्या हालात हैं, तब हमारी अर्थव्यवस्था कहाँ थी, आज हम कहाँ पर खड़े हैं, तब आम आदमी का जीवन कैसा था और आज आम आदमी का जीवन कैसा है। किसी भी सरकार के कामकाज के मूल्यांकन उस राज्य के व्यक्तियों के जीवन पर पड़ने वाले प्रभाव के आधार पर किया जाता है। उस राज्य की कानून व्यवस्था, उस राज्य में रोजगार की स्थिति, उस राज्य में इंडस्ट्रीज, उस राज्य में गांव, गरीब, किसान और उस राज्य में निम्न मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग और सैलरीड क्लास, नौकरी पेशा वाले लोग, उनके हालात कैसे हैं, उनसे जो वायदे किए गए थे क्या उन वायदों को पूरा किया गया, क्या उन वायदों पर काम हुआ और क्या उन वायदों के आधार पर यह सरकार खरी उतरती है, इसके बारे में मूल्यांकन का यह सबसे सटीक समय है। जिस बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी को UTTAR PRADESH के लोगों ने अभूतपूर्व बहुमत दिया था, क्या BJP ने काम करके दिखाया? उन सभी इंडिकेटर्स, उन सभी सूचकांक पर चर्चा होनी चाहिए। महंगाई के मुद्दे पर चर्चा हो, रोजगार के मुद्दे पर चर्चा हो, कितनी सरकारी नौकरियां दी गई इस पर चर्चा हो, कानून व्यवस्था की स्थिति पर बात हो, कितना औद्योगिक निवेश हमारे यहां आया, इस पर चर्चा होनी चाहिए। आम गांव गरीब के लिए क्या हुआ, किसानों के लिए सरकार ने क्या किया, मजदूरों के लिए क्या किया, इस पर चर्चा होनी चाहिए। BJP ने 2017 में एक नारा दिया था UTTAR PRADEsh में, न गुंडा राज न भ्रष्टाचार, अब की बार फलाने की सरकार। तो सबसे पहले उसी से एनालिसिस शुरू करते हैं। क्या गुंडा राज खत्म हुआ? क्या अपराध कम हुए? क्या संगठित गिरोहों द्वारा कारित किए जाने वाले अपराध कम हुए? क्या UTTAR PRADEsh में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराध कम हुए? क्या हमारे दलित भाई बहनों के विरुद्ध घृणित अपराध कम हुए? क्या हमारी माओ और बहनों के साथ होने वाले अपराध घटे? क्या हमारे बच्चे और बच्चियों के साथ, छोटे बच्चों के प्रति होने वाले क्रूरतम अपराध बढ़े या घटे? क्या UTTAR PRADEsh में अब दंगे नहीं होते? और उन दंगों में कितने लोग मारे गए? अपराध के हालात ये हैं कि अगर आप अखबार उठाकर देखें या टेलीविजन चैनल्स देखें, आपको पता चलेगा कि UTTAR PRADEsh में अपराध के हालात ये हैं कि प्रतिदिन महिलाओं के खिलाफ एक सौ पैंसठ से ज़्यादा छेड़खानी से लेकर बलात्कार तक के मामले महिलाओं के खिलाफ अपराध में सामने आते हैं। दलित भाई बहनों के प्रति अपराध भयानक तरीके से बढ़ा है। सनसनीखेज घटनाएं UTTAR PRADEsh के भीतर हो रही हैं। अफसोस की बात है कि विक्टिम को ही अपमानित करने की कोशिश होती है। एप्पल के मैनेजर विवेक तिवारी के हत्याकांड से शुरू हुआ अपराध आज की तिथि तक रुका नहीं है। इस वक्त जब मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूं, आगरा में हमारी एक बहन की हत्या कर दी गई, क्रूरतम हत्या कर दी गई। उसकी लाश नदी किनारे मिली है, तीन दिन से वो गुमशुदा थी। अब गुमशुदा थी, अपहरण हुआ। कमलेश तिवारी की जिस प्रकार से उनके दफ्तर में घुसकर हत्या हुई हिंदूवादी नेता की, लोग भूले नहीं हैं। उन्नाव की रेप पीड़िता बेटी के साथ जो घटना हुई, क्या उसको UTTAR PRADEsh भूल गया? क्या यह कानून व्यवस्था है? हाथरस की घटना किसी भी समाज के लिए सबसे बड़ा कलंक है और उसके बाद सरकार का व्यवहार, उसके बाद UTTAR PRADEsh पुलिस की भूमिका, रात में दो बजे किसी बच्ची की लाश जला देना, जिंदा थी तो भी इंसाफ नहीं मिला, मरने के बाद लाश को सम्मान से अंतिम संस्कार भी नहीं किया गया, पेट्रोल डालकर जला दिया गया था। क्या वो दृश्य लोग भूल सकते हैं? क्या वो दृश्य भूला जा सकता है जब संगठित अपराधियों ने लखनऊ के गोमती नगर में एक एक व्यक्ति को 25 गोलियां मारी थी और उसके शरीर से 40 छेद हुए थे?
लबे सड़क, बीच सड़क घटना हुई थी। तो क्या गुंडा राज कम हुआ? क्या कुछ लोगों का, कुछ माफियाओं का, कुछ गुंडों का घर गिरा देने से कानून व्यवस्था ठीक हो जाती है? हाफ इनकाउंटर कर देने से क्या स्थितियां ठीक हो जाती हैं? अगर होती तो इस प्रकार की दुर्दांत घटनाएं नहीं हो रही होती। आप याद कीजिए संभल में क्या हुआ था, एक बाप बेटे को कैमरे के सामने गोली से भून दे भून डाला गया था। बलिया की घटना याद करिए, जहां पाल बिरादरी के एक व्यक्ति को एसडीएम और सीओ और पुलिस की मौजूदगी में गोलियों से भून डाला गया था। याद करिए बलिया के उस पत्रकार को जिसको गोली मार दी गई थी। याद कीजिए उन्नाव के उस पत्रकार को जिसके सरे राह हत्या कर दी गई थी खबर दिखाने पे। यह कानून व्यवस्था। भ्रष्टाचार के हालात ये हैं कि होमगार्ड विभाग से लेके शमशान तक में दलाली खाई गई। और आजकल तो नमामि गंगे का बहुत जिक्र आ रहा है। तो क्या भ्रष्टाचार रुका? और अगर भ्रष्टाचार रुका होता तो भारतीय जनता की कार्य पार्टी की कार्य समिति की बैठक में उन्हीं की पार्टी के एक नेता ने भरे मंच से ऐलान किया कि भ्रष्टाचार का स्तर क्या है, कि BJP के खुद के वर्कर थाने में जाने से डरते हैं, बिना पैसा दिए एफआईआर नहीं होती है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा BJP के नेता कह रहे हैं। कहां कह रहे हैं? BJP कार्य समिति जो सबसे बड़ा फोरम होता है उसके मंच पर। रोजगार के हालात ये हैं कि आठ लाख से ज्यादा नौकरियां खाली पड़ी हुई हैं। जिन चार लाख नौकरियों को देने का दावा सरकार कर रही है उनको अभी तक सार्वजनिक नहीं किया गया है। कहा जा रहा है पांच एक्सप्रेसवे बनाए गए, मैं जानना चाहता हूं कहां बनाए गए। गन्ना किसानों का आज भी UTTAR PRADEsh में सरकारी और निजी चीनी मिलों पर बीस हजार करोड़ रुपए बकाया है, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़। और तीन कृषि कानूनों को लेकर पश्चिम UTTAR PRADEsh में क्या उबाल है पूरा देश जानता है। अफसरों की मनमानी, अफसरों की स्वच्छंदता, अफसरों का भ्रष्टाचार और नौकरशाही का सत्ता पर संपूर्ण नियंत्रण। ऐसा नहीं कि सिर्फ विपक्ष इससे परेशान है, भारतीय जनता पार्टी के नेता भी परेशान हैं, विधायक भी परेशान हैं, मंत्री भी परेशान हैं। उनकी सुनी नहीं जा रही है, कार्यकर्ता अपमानित हो रहे हैं, मंत्रियों की चलती नहीं उनके डिपार्टमेंट में, विधायकों की कोई सुनने वाला नहीं है। विधायक खुद शिकायत करते हैं तो उनकी शिकायत भी सामान्य आदमी की तरह एक सेल में जाती है और उसी सेल से सारे विधायकों को मैसेज जाते हैं। विधायक की शिकायत को अब कोई विशेष तवज्जो देकर कार्रवाई नहीं होती। विधायक की शिकायत भी आम आदमी की शिकायत की तरह ट्रीट की जाएगी और आम आदमियों के साथ क्या हो रहा है सबको पता है। BJP के ही एक विधायक अलीगढ़ में शिकायत करने गए थे, वापस लौटे तो दरोगा जी ने उनका कुर्ता फाड़ डाला था, पिटाई अलग से की थी।
तो चार साल में सरकार के पास उपलब्धियां क्या हैं? सरकार ने बताना चाहिए कि उपलब्धियों के लिए के नाम पर उनके पास क्या है, क्या ऐसा माइलस्टोन स्थापित किया गया UTTAR PRADEsh में। कोरोना के दौरान जो हालात हुए सबने देखा विशेष तौर पे। तो स्थितियां चार साल में यह मूल्यांकन का वक्त होता है, सरकार के कामकाज का आकलन होना चाहिए और आकलन आप लोग करिए, जनता करे आकलन और वो बताए कि क्या आपको रोजगार मिला, क्या बेहतर शिक्षा मिल रही है, क्या आपको अच्छा स्वास्थ्य प्रणाली मिल रही है, क्या बिजली की कीमत जैसे पहले थी आज भी वही है, दो से तीन गुना कीमतें बढ़ गई बिजली की, बिजली एक सबसे बड़ा मुद्दा है। क्या बेहतर सड़कें आपके यहाँ हैं, क्या आपके बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिल रही है, क्या आपके बच्चों को सरकारी नौकरियां मिली, क्या आपके लिए पांच एक्सप्रेसवे तैयार हो गए, क्या तीस मेडिकल कॉलेज ऑपरेशनल हैं? और ये बताया जाए कि कौन से मेडिकल कॉलेज हैं जहां इलाज चल रहा है, तीस जो नए बने हैं कहाँ बने हैं और क्या उनमें इलाज चालू हो गया है? और अगर एक्सप्रेसवे है तो चढ़ना कहाँ से है, वो कट कहाँ से है? एक भी मेट्रो का कार्य पूरा नहीं हुआ UTTAR PRADEsh में। सवाल हजार हैं और उन सवालों का जवाब वही देगा जो सत्ता में बैठा है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ विपक्षी ही परेशान है, BJP के नेता कार्यकर्ता भी परेशान है, उनको भी सवालों के जवाब चाहिए। तो मैं चाहता हूं कि कुछ स्टेटमेंट आप सुनें जो आज सरकार की तरफ से आए हैं और अपोजिशन ने रेज किए हैं, फिर एक खुली DEBATE को आगे बढ़ाएंगे।
जहां से अंधेरा शुरू होता था लोग मानते थे UTTAR PRADEsh की सीमा शुरू हो गई है। आज मैं कह सकता हूं बिना भेदभाव के हर जिला मुख्यालय को 24 घंटे, हर तहसील मुख्यालयों को 20 से 22 घंटे और ग्रामीण क्षेत्र में 16 से 18 घंटे की विद्युत की आपूर्ति करने के साथ ही चार वर्ष में प्रदेश के अंदर कोई दंगा भी नहीं हुआ। इसलिए चार वर्ष के दौरान प्रदेश के अंदर तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश प्रदेश के अंदर हुआ।
वादे जनता को किए थे वो आज कितने पूरे हुए हैं? वादे तो पूरे किए नहीं, और जो एमओयू किए गए थे वो अभी भी जमीन पर नहीं उतरे हैं। इतना भ्रष्टाचार UTTAR PRADEsh ने कभी नहीं देखा था। कानून व्यवस्था देख लीजिए, बेटियां सुरक्षित हैं।
हत्या में नंबर एक UTTAR PRADEsh, लूट में नंबर एक UTTAR PRADEsh, छिनैती में नंबर एक UTTAR PRADEsh, महिलाओं के साथ घटनाओं में नंबर एक UTTAR PRADEsh जंगल राज में पूरी तरह तब्दील हो चुका है।
जो पिछली सरकारों में पाँच सौ रुपये में काम होते थे, इस सरकार में वहाँ बीस बीस हजार रुपये लिए जा रहे हैं।
यूपी की जनता हो गई बेहाल, मंत्री अधिकारी मालामाल, प्रदेश की जनता बन गई कंगाल। ये इस आदित्यनाथ सरकार की हकीकत है।
YOGI ADITYANATH का चार साल पूरा हुआ है, इसको कैसे देखते हैं?
मैं खुश हूं कि अब एक ही साल बचा है।
तो आज के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। नवीन श्रीवास्तव भारतीय जनता पार्टी से हैं, वैभव महेश्वरी आम आदमी पार्टी से हैं, राजेंद्र द्विवेदी जी बहुत ही जाने माने पत्रकार हैं, सुरेश।